तो यह जो एरबर्ट्स है यह आपको मिलता है साड़े आट सो रुपर मैं पहली बार जब स्टार्टिंग जब यहादा प्राइस कुछ अब बढ़ गया है काफी जादा लोग इसे पर्चेस कर रहे है कि एरबर्ट्स ही मुझे ऐसा लगता है कि एक एरबर्ट्स ही है जो ज्यादा एज़स्ट करने में प्रॉब्लम नहीं होता है कि एरबर्ट्स ही है जो एक्चुली सबको चाहिए नेक बैंड भी एजचेस करने बहुत दिक्कत है गले में रखके रखो या फिर जाए कभी कीर भी जाए तो पता नहीं चुलता है कि एरबर्ट्स है कि वह आपको बस काहन में लगाना है बाकी आपको कुछ पाता भी नहीं सुनका है तो एरबर्ट्स है इसकी sound quality के अगर मैं बात करूं तो यह नॉर्मल है दिखने-wise काफी बढ़िया है चार्ज करने में इसे गरीवार अपको लगेंगे और एक घंटे और एक घंटे में अगर आप इसे यूज करते हो तो एक दिन पूरा चपका चल जहाए तो बैटरी वैक आप इस ऊसे एक दिन अगर आपका एरबर्ट्स चल रहा तो और अगर यूज निकरता घर में नाॉर्मल एड़्फोन यूज करता हो और ये एड़फोन मुझे काफी काफी मुझे इंप्रेसिव लगाई प्रिकॉस को जो लुक है और जो लुख निकलता है असका हुआ आक से जब आप चार्ज पे जब आप लगा होगी काफी वहाटने में काफ भी ठीट आके जो नॉर्मल रेवर्ट से तो अच्छे हैं भी बात करते हैं इसकी कॉल करनेक्टिवीटी की तो मुझे तो कोई प्रॉब्लम देखने को नहीं मिला है कॉल कनेक्टिविटी में मतलब थोड़ा सा आपको जोर से बोलना पड़ेगा मतलब जादा धीरे हम बात नहीं कर सके थोड़ा सा प्रॉब्लम होता है कॉल के दोरा मतलब आवाज थोड़ा कम जाएगा तो थोड़ा मतलब प्राइस के इसाब से ठीक है फिर भी लिकिन पुड़ा जोर से बोलना पड़ता है उसके बाद बात करते हैं आप पर इसके विल कॉलिटी तो वो तो लुक वाइस तो काफी मैंने पड़ी है तो ओवरॉल एक बहुत अच्छा प्रोड़क्त है है इसका आप को व्यारंटी भी आपको मिलता है शे बहुत अच्छी बात है अरोमा के सभी प्रोड़क्ट के आपको व्यारंटी मिलते हैं पर उसका वैरंटी नहीं नहीं कि उसमें आपको काफी अच्छा स्पेसिफिकेशन यह आप आपको मिलता है तो यह ट्राइ करने से पहला अगर आप चाहो तो आप आप ट्राइ कर सकते हैं वीडियो अपडेर जरूर देखें